durg के पुरानी पुलिस लाइन स्थित शासकीय आवास गृहों के छत में टीन शेड लगवाने के साथ ही आवास गृहों की मरम्मत किए जाने की मांग को लेकर वहां निवासरत वासियों ने अपनी पीड़ा बताते हुए chattisgarh शासन के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू को ज्ञापन सौंपा। durg के कसारी डी वार्ड स्थित पुरानी पुलिस लाइन सिविल लाइन में लगभग 60 से अधिक शासकीय आवास गृह हैं। इन शासकीय आवासों में बारिश के दिनों में छत से पानी टपकने के साथ ही मूलभूत सुविधाओं की असुविधा से पीड़ित आवास गृह के रहवासियों ने chattisgarh शासन के कैबिनेट मंत्री ताम्रध्वज साहू के नाम ज्ञापन सौंपा और अपनी बातें कही। गौरतलब है कि इन शासकीय आवासों में पिछले वित्तीय वर्ष 2022-23 में लगभग 34 शासकीय आवास गृहों में छत पर टीन का शेड शासकीय मद से लगाया गया था, जिसमें से 26 आवास गृहों में इस वर्ष टीन शेड लगाए जाने थे, लेकिन इस दिशा में कोई कार्य होता न देख आवास के रहवासियों ने अपनी पीड़ा गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू से ज्ञापन के माध्यम से पहुंचाई। इस अवसर पर लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
मेंटेनेंस के लिए हम लोगों को अलग से खर्च करना पड़ता है, पॉलीथीन वगैरह लगाना या और अन्य प्रकार की जो खर्चा है वो सब। और पीछे तरफ की नाली जो है, नाली की सफाई का तो कोई अता पता ही नहीं है, है ना। उसके कारण बहुत सारी असुविधाएँ, बड़ी बड़ी बीमारी होने की भी शंका, आशंका रहती है और सुअर का प्रॉब्लम है, है ना। तो इस तरह से। और एक चीज़ और है कि कुछ क्वार्टर में टीन लगा है और कुछ में क्वार्टर में टीन नहीं लगा है, तो उसमें समझ में नहीं आ रहा है कि आधा लगा आधा क्यों नहीं लगा। और विभाग के द्वारा, पीडब्ल्यूडी के द्वारा कम से कम तीन चार बार हो गया, अलग अलग report ले, लेते हैं लोग कि आपके उसमें क्या टूटा है, क्या फूटा है, क्या दरवाज़ा क्या है ना। तो इसके लिए भी वो लोग बार बार हम लोगों से मांगते हैं, लेकिन मांगने के बाद भी एक भी बार अभी ऐसा कोई काम नहीं हुआ है।
इसके में समय पूरा मतलब पानी से पूरा घर भीग जाता है, जिससे हम लोग को रहने में असुविधा होता है। और कई बार शासन से निवेदन किए हैं, पीडब्ल्यू विभाग में, कलेक्टर के पास भी, तो भी मतलब अनदेखी कर देता है। तो इससे ऐसा है कि अभी जो सेट लगाया है, आधा में लगाया है और आधा में शेष बचा हुआ है। कई बार जाते हैं तो बोलता है कि अभी बंटन नहीं है, ये नहीं है, देखेंगे बाद में। इस तरीके की गुमराह करके हम लोग को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।
सर, हमें तो बहुत सारी दिक्कत है सरकारी क्वार्टर में। जैसे अभी पिछले वर्ष चौंतीस क्वार्टर में मतलब टीन लगाए हैं, बाकी हमारे तरफ जो एस टाइप की और जो क्वार्टर है उसमें टीन नहीं लगा है। प्लस और बहुत सारी समस्याएँ हैं, जैसे पीछे नाली वगैरह की समस्या है, निकासी बरसात में पूरा पानी जाम हो जाता है, तो उस नाली को कम से कम बनाया जाए। मच्छर है, है ना, बहुत सारे मतलब नहज नजहत परवीन जी है पार्षद हमारे यहाँ के, बीच बीच में उन लोगों को सूचित किया गया था, लेकिन बस कुछ कार्रवाई करके मतलब कार्रवाई करने के बाद में थोड़ा सा ध्यान नहीं दिए। हम ये चाहते हैं कि नियमित रूप से जो मच्छर वगैरह का काम है, है ना, तो उसमें फॉगिंग वगैरह कराया जाए और जैसे हाँ सेप्टिक सेप्टिक वगैरह का ये भी रहता है, टूटा रहता है छत वगैरह, टीन वगैरह, तो उसको भी मरम्मत प्लस घर में जैसे पानी टपकते रहता है बरसात वरसात के दिन में, तो उस उस दौरान भी टीन की व्यवस्था किया जाए या टीन लगाया जाए।
सेफ्टी भी गिरा हुआ है, पूरा टूटा हुआ है।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.